दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे तितली की life cycle के बारे में क्या आपको पता है कि तितली जब अंडा देती है तो उस अंडे में से तितली नहीं निकलती बलकि उस में से एक caterpillar निकलता है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहरे तितली क्या करती है वो अंडे देती है, कई सारे अंडे तितली जाया थर पत्तो पर देती है उसके बाद अंडों से निकलता है कैटरपिलर या आप इसे लारवा भी गया सकते हैं लारवा पत्ते चवाता है और कुछ दिन तक ऐसे ही अपना पेट भरता है पत्ते चावाने के बाद लारवा अपने उपर एक लेयर बना लेता है और इसे हम लोग बोलते हैं प्यूपा या कोकून इस कोकून के अंदर से कुछ जिनों बाद एक नई तितली निकलती है यानि तितली की लाइफ स्टैज में चार स्टेज हैं सबसे पहले तितली अपने अंडा देती है अंडे से निकलता है लारवा यानि केटरपिलर और केटरपिलर के बनता है वो कोकून कोकून से हमें मिलती है बटरफ्लाई तो ये चार स्टेज बटरफ्लाई की लाइफ साइकल है इसके बाद एक healthy butterfly में निकलती है और वो निकलने के तुरंट बाद कुछी दुरबाद उड़ने लग जाती है और इस काम में करीब 27 से 32 दिन तक का समय लग सकता है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू